नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम मध्यकालीन भारतीय इतिहास का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, जो है खिलजी वंश। दोस्तों, हमने प्रीवियस वीडियो में गुलाम वंश के बारे में पढ़ा था, ठीक है। यदि आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो पहले उस वीडियो को देख लें, इसके बाद आपको खिलजी वंश पूरी तरह से समझ में आएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं खिलजी वंश को। सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, खिलजी वंश का शासन कब से कब तक चला? क्या खिलजी वंश का शासन कब से तक कब तक चला? तो याद रखना दोस्तों, खिलजी वंश का शासन चला था कब से कब तक? 1290 से लेके 1320 तक। दोस्तों आपको पता होगा दिल्ली सल्तनत में टोटल कितने वंश हुए हैं? पाँच वंश। कितने? टोटल पाँच वंश हुए हैं, जिसमें से पहला वंश था कौन सा? गुलाम वंश, उसके बाद खिलजी वंश, फिर तुगलक वंश, फिर सैयद वंश और लोधी वंश। तो दोस्तों गुलाम वंश को हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ लिए थे। आज हम जो आज हम जो वंश पढ़ने वाले हैं वो है खिलजी वंश। तो दोस्तों खिलजी वंश का जो टाइम पीरियड है 1290 से 1320 तक है। दोस्तों गुलाम वंश का टाइम पीरियड कितना था? 1206 से लेके 1290 तक, ठीक है। उसके बाद खिलजी वंश 1290 से लेके 1320 तक चलता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं, दिल्ली सल्तनत में खिलजी वंश ने कुल कितने वर्षों तक शासन किया? दिल्ली सल्तनत में खिलजी वंश ने कुल कितने वर्षों तक शासन किया? तो याद रखना दोस्तों 1290 से लेके 1320 तक टोटल 30 वर्षों तक शासन किया। कितने वर्षों तक? 30 वर्षों तक शासन किया है, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दिल्ली सल्तनत में सबसे कम समय तक किस वंश का शासन रहा? क्या दिल्ली सल्तनत में सबसे कम समय तक किस वंश का शासन रहा? तो याद रखना दोस्तों खिलजी वंश का शासन रहा। इसने मात्र 30 वर्षों तक शासन किया, 1290 से लेके 1320 तक। यदि आपसे पूछ ले कि सबसे अधिक समय तक किस वंश का शासन रहा, तो याद रखना तुगलक वंश का शासन रहा। उसका टाइम पीरियड कितना था? 1320 से लेके 1414 तक, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों कि दिल्ली सल्तनत में सबसे अधिक समय तक और सबसे कम समय तक किस वंश का शासन रहा, इसलिए याद रखना सबसे कम खिलजी वंश और सबसे अधिक पूछा जाए तो तुगलक वंश, ठीक है। तुगलक वंश के बारे में हम दोस्तों अगले वीडियो में विस्तार से पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, खिलजी वंश की स्थापना किसने की थी? क्या खिलजी वंश की स्थापना किसने की थी? तो याद रखना खिलजी वंश की स्थापना की थी जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी ने। किसने की थी? जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी ने दोस्तों खिलजी वंश की स्थापना की थी। क्या हुआ दोस्तों, गुलाम वंश में जो अंतिम शासक रहता है वो रहता है शमसुद्दीन कैमुर्स। कौन रहता है? शमसुद्दीन कैमुर्स। तो शमसुद्दीन कैमुर्स को दोस्तों हटाकर कौन बैठ जाता है गद्दी पे? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी बैठ जाता है। जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी बैठ जाता है और 13 जून 1290 ईस्वी को खिलजी वंश की स्थापना करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जलालुद्दीन खिलजी ने अपनी राजधानी किसे बनाई? क्या जलालुद्दीन खिलजी ने अपनी राजधानी किसे बनाई? तो याद रखना किलो खरी को इसने अपनी राजधानी बनाई थी। हमने देखे थे दोस्तों क्या हुआ था, जब गुलाम वंश पढ़ रहे थे तो गुलाम वंश में सबसे पहले जो कुतुबुद्दीन ऐबक हुआ था उसने अपनी राजधानी कहाँ बनाया था? लाहौर में बनाया था। उसके बाद इल्तुतमिश ने कहाँ बनाया था? तो इल्तुतमिश ने अपनी राजधानी दिल्ली में बनाया था, इसलिए उसे दिल्ली का वास्तविक संस्थापक भी कहा जाता है। तो याद रखना जलालुद्दीन खिलजी ने अपनी राजधानी किलोखरी को बनाया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जलालुद्दीन खिलजी की हत्या किसने की? तो याद रखना, जलालुद्दीन खिलजी की हत्या की थी alauddinkhilji ने। alauddinkhilji ने बारह सौ छियानवे ईस्वी में, कब? बारह सौ छियानवे ईस्वी में जलालुद्दीन की हत्या कर दी। ये alauddinkhilji कौन था? तो alauddinkhilji जो है दोस्तों जलालुद्दीन खिलजी का भतीजा एवं दामाद था। अब आप सोचेंगे भतीजा और दामाद दोनों, ये कैसे होता है? दोस्तों क्या होता है, मुस्लिम कंट्रियों में क्या होता है, भतीजे के साथ भी अपनी लड़की की शादी कर दी जाती है, इसलिए भतीजा एवं दामाद दोनों था। ठीक है, तो जलालुद्दीन खिलजी की पुत्री की शादी alauddinkhilji के साथ हुई थी, इसलिए यह भतीजा एवं दामाद दोनों कहलाता है। ठीक है, तो बारह सौ छियानवे ईस्वी में क्या हुआ, इसने जलालुद्दीन खिलजी की हत्या कर दी। कहाँ पर की थी? कड़ा मानिकपुर इलाहाबाद के पास दोस्तों। ठीक है, और जो alauddinkhilji था दोस्तों, इसने जलालुद्दीन खिलजी की हत्या क्यों की थी? क्योंकि ये धन, धन की प्राप्ति, मतलब इसके अंदर लोभ आ गया था, ठीक है, इसलिए कर दी। और जो alauddinkhilji था दोस्तों, ये सत्तर सत्तर साल का एक वृद्ध बूढ़ा व्यक्ति था। कितने साल का? सत्तर साल का, और बहुत ही उदार व्यक्ति था, मतलब सीधा साधा व्यक्ति था। ठीक है, तो याद रखना जलालुद्दीन खिलजी की हत्या किसने की थी? alauddinkhilji ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, alauddinkhilji के बचपन का नाम क्या था? याद रखना alauddinkhilji के बचपन का नाम था अली तथा गुरसास्प। क्या? अली तथा गुरसास्प दोस्तों alauddinkhilji के बचपन का नाम था। ठीक है, इसे भारत का सिकंदर भी कहा जाता है दोस्तों। क्या कहा जाता है? भारत का सिकंदर भी कहा जाता है। और इसने अपनी राजधानी सिरसा शहर को बनाया था। किसको? सिरसा। ठीक है, सिरसा शहर को इसने अपनी राजधानी बनाया था। ठीक है दोस्तों, जो alauddinkhilji था ये विश्व विजय की चाहत रखता था। ठीक है, इसलिए अपने आप को इसने सिकंदर ए सानी की उपाधि से विभूषित किया था। ठीक है, परंतु क्या होता है दोस्तों, इसका एक कोतवाल मित्र रहता है अलाइल मुल्क, उसकी सलाह पर ये विश्व विजय की चाहत को छोड़ देता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने सेना को नकद वेतन देने पर रखा था? ठीक है, नकद वेतन पर रखा था। तो याद रखना, नकद वेतन पर alauddinkhilji ने दिल्ली सल्तनत का पहला शासक था दोस्तों, इसने इन्होंने अपनी सेना को नकद वेतन पर रखा। ठीक है, और ऐसा कहा जाता है कि दोस्तों कि उस समय इसके पास जो सेना थी वो सबसे बहुत विशाल थी। ठीक है, ठीक है, विशाल थी और स्थायी सेना थी। कैसी सेना थी? स्थायी सेना थी, नकद वेतन पर रखा था और बहुत ही ज़्यादा सेना थी। ठीक है, विशाल सेना थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, घोड़ा दागने एवं सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रथा किसने शुरुआत की थी? ठीक है, तो alauddinkhilji ने दोस्तों घोड़ा दागने और सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रथा की शुरुआत की थी। अब क्या हुआ दोस्तों, बहुत बड़ी सेना थी, इसलिए बहुत ज़्यादा घोड़े थे इसके पास और बहुत ज़्यादा सैनिक थे। तो सैनिकों की पहचान और घोड़ों की पहचान के लिए इन्होंने घोड़ा दागने एवं सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रथा शुरुआत की थी। किसने? alauddinkhilji ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, व्यापारियों में बेईमानी रोकने के लिए तथा कम तोलने वाले व्यक्ति के शरीर से मांस काट लेने का आदेश किसने दिया था? याद रखना दोस्तों, alauddinkhilji ने ऐसा आदेश किया था कि यदि व्यापारी बेईमानी करते हैं और कम तोल करते हैं तो उनके शरीर से मांस काट लो। ठीक है, तो alauddinkhilji ने ऐसा आदेश किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसने अपने शासनकाल में मूल्य नियंत्रण प्रणाली को दृढ़ता से लागू किया था? याद रखना दोस्तों, alauddinkhilji ने अपने शासनकाल में मूल्य नियंत्रण प्रणाली को दृढ़ता से लागू किया था। क्यों किया था? क्योंकि इसके पास दोस्तों बहुत बड़ी सेना थी। ठीक है, और यदि मूल्य नियंत्रण प्रणाली को नहीं अपनाता तो इसके बाद जो सेना थी उसको ये कंट्रोल नहीं कर पाता। ठीक है, इसलिए इन्होंने बाजार, बाजार में भी नियंत्रण रखा। ठीक है, और बहुत सारे ऐसे कानून बनाए जिससे क्या हुआ, मूल्यों पर नियंत्रण रखा सके। ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दक्षिण भारत की विजय के लिए alauddinkhilji ने किसको भेजा था? तो याद रखना दोस्तों, दक्षिण भारत की विजय के लिए alauddinkhilji ने मलिक काफूर को भेजा था। किसको भेजा था? मलिक काफूर को भेजा था। यदि आपसे कभी क्वेश्चन पूछा जाए दोस्तों कि दक्षिण भारत का अभियान किसके काल में हुआ, तो जलालुद्दीन खिलजी के काल में हुआ। किस, किसके द्वारा किया? ठीक है, किसने किया? alauddinkhilji ने किया। और किसके द्वारा करवाया गया? तो याद रखना मलिक काफूर के द्वारा करवाया गया था दक्षिण भारत की विजय का अभियान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, alauddinkhilji ने कौन कौन से प्रमुख निर्माण कार्य करवाए? तो याद रखना दोस्तों, इसने जमैयत खाना मस्जिद बनवाया, अलाई दरवाजा बनवाया, सीरी का किला बनवाया और हजार खंबा महल का निर्माण करवाया। क्या क्या? जमैयत खाना मस्जिद, अलाई दरवाजा, सीरी का किला और हजार खंबा महल का निर्माण किसने करवाया था? alauddinkhilji ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इस्लामी वास्तुकला का रत्न किसे कहा जाता है? तो याद रखना, इस्लामी वास्तुकला का रत्न कहा जाता है अलाई दरवाजा को। किसको कहा जाता है? अलाई दरवाजा को कहा जाता है। दोस्तों याद रखना, ये कुब्बत उस इस्लाम मस्जिद का दक्षिणी द्वार है। कौन सा? अलाई दरवाजा। कुब्बत उस इस्लाम मस्जिद कहाँ पर है? कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद दोस्तों ये दिल्ली में है। इसका दक्षिणी द्वार है कौन? अलाई दरवाजा। ठीक है, और इसका निर्माण किसने करवाया था? alauddinkhilji ने करवाया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देवी अधिकार के सिद्धांत को किसने चलाया था? तो alauddinkhilji ने दोस्तों देवी अधिकार के सिद्धांत को चलाया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, alauddinkhilji ने स्वयं को कौन सी उपाधि से विभूषित किया था? तो सिकंदर ईसानी। ठीक है, क्योंकि ये विश्व विजय की चाहत रखता था और इसे भारत का दूसरा सिकंदर भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, alauddinkhilji ने किसे दीवान रियासत नियुक्त किया? तो याद रखना मलिक याकूब, मलिक काफूर नहीं दोस्तों, मलिक याकूब को दीवान रियासत alauddinkhilji ने नियुक्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अलाउद्दीन द्वारा नियुक्त कौन सा अधिकारी वस्तुओं की परमिट जारी करता था? तो इसका नाम था दोस्तों परवाना नवीस। ये परवाना नवीस नाम का जो व्यक्ति था दोस्तों, ये वस्तुओं की परमिट जारी करता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, alauddinkhilji की आर्थिक नीति की व्यापक जानकारी किस पुस्तक से मिलती है? तो तारीख ए फिरोज शाही से। किससे? तारीख ए फिरोज शाही से मिलती है दोस्तों। ठीक है, और तारीख ए फिरोज शाही के रचनाकार कौन है? तो याद रखना बर्नी है। कौन? बर्नी ने तारीख ए फिरोज शाही की रचना की है, जिसमें क्या होता है, alauddinkhilji की आर्थिक नीति की व्यापक जानकारी मिलती है। अगला क्वेश्चन है, खिलजी वंश के किस शासक के शासनकाल में सर्वाधिक मंगोल आक्रमण हुए? तो याद रखना दोस्तों, alauddinkhilji के शासनकाल में सर्वाधिक मंगोल आक्रमण हुए थे और टोटल छः बार हुए थे। ठीक है, बारह सौ संतानवे में हुआ था जब वहाँ का सेनापति कौन था? कादर खान था। बारह सौ अंठानवे में सल्दी था। बारह सौ निन्यानवे में कुतलुक ख्वाजा था। तेरह सौ तीन में तारगी था। तेरह सौ पाँच में अलीबेग और तारताक था और तेरह सौ छः में कबक एवं इकबाल मंद थे। ठीक है, तो इस प्रकार से दोस्तों टोटल छः बार मंगोलों ने alauddinkhilji के शासनकाल में आक्रमण किए थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, alauddinkhilji की मृत्यु कब हुई? तो याद रखना पाँच जनवरी तेरह सौ सोलह ईस्वी को alauddinkhilji की मृत्यु हो जाती है जलोदर नामक रोग से। कौन से? जलोदर नामक रोग हो जाता है दोस्तों इसको, उस रोग से alauddinkhilji की मृत्यु हो जाती है।
कौन सा खिलजी शासक कभी-कभी राज दरबार में स्त्रियों के वस्त्र पहनकर आ जाता था? तो याद रखना मुबारक शाह खिलजी ऐसा शासक था दोस्तों खिलजी वंश का, जो कभी-कभी राज दरबार में स्त्रियों के वस्त्र पहनकर आ जाता था। बर्नी कहता है दोस्तों कि ये कभी-कभी नग्न होकर नग्न होकर भी दरबारियों के बीच में दौड़ा करता था। कौन? मुबारक शाह खिलजी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस खिलजी शासक ने खलीफा की उपाधि धारण की थी? याद रखना मुबारक शाह खिलजी ने दोस्तों खलीफा की उपाधि धारण की थी। कौन सी उपाधि? खलीफा की उपाधि मुबारक शाह खिलजी ने धारण की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मुबारक शाह के बाद खिलजी वंश का शासक कौन बना? तो खुसरो खां बना था। कौन बना था? खुसरो खां, नसरुद्दीन खुसरो खां दोस्तों मुबारक शाह के बाद खिलजी वंश का शासक बना और ये खिलजी वंश का अंतिम शासक भी था। ठीक है, मुबारक शाह की हत्या कर देता है दोस्तों कौन? ये खुसरो खां। ठीक है, और स्वयं दिल्ली के सिंहासन पर बैठ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, खिलजी वंश के किस शासक ने पैगंबर के सेनापति की उपाधि धारण की? क्या खिलजी वंश के किस शासन ने, किस शासक ने पैगंबर के सेनापति की उपाधि धारण की? तो याद रखना खुसरो खान ने की थी। किसने? खुसरो खान ने दोस्तों पैगंबर के सेनापति की उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अमीर खुसरो का मूल नाम क्या था? तो याद रखना मोहम्मद हसन या मुहम्मद हसन इसका मूल नाम था। ठीक है दोस्तों, जो खुसरो है ये प्रसिद्ध सूफी संत शेख निजामुद्दीन औलिया का शिष्य था। किसका? शेख निजामुद्दीन औलिया का शिष्य था। और ये बलबन से लेकर मोहम्मद तुगलक तक दिल्ली सुल्तानों के दरबार में रहा है। कहाँ तक? बलबन से लेकर मोहम्मद तुगलक तक के दरबार में ये अमीर खुसरो रहा है। इन्हें तूतिया हिंद या भारत का तूता के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और दोस्तों जो अमीर खुसरो हैं इन्हें सितार और तबले का आविष्कारक भी माना जाता है। किसका किसका? सितार और तबले का। ठीक है, याद रखना सितार और तबले का श्रेय, आविष्कारक का श्रेय किसे दिया जाता है? अमीर खुसरो को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बाजार नियंत्रण करने के लिए alauddinkhilji द्वारा कौन कौन से पद बनाए गए? ठीक है, तो याद रखना दीवान रियासत बनाया गया। ठीक है, ये व्यापारियों पर नियंत्रण रखता था और बाजार नियंत्रण करता था। सहना ए मंडी बनाई गई। ठीक है, ये बाजार का अधीक्षक होता था। बरीद बनाया गया दोस्तों, ये बाजार के अंदर घूमकर बाजार का निरीक्षण करता था। और गुप्तचर विभाग, जैसे कि नाम से स्पष्ट है, गुप्त सूचना प्राप्त करता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, खिलजी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो नसरुद्दीन खुसरो खां था खिलजी वंश का अंतिम शासक। alauddinkhilji का आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? याद रखना दोस्तों, alauddinkhilji के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? राजा रामचंद्र देव थे। कौन थे? राजा रामचंद्र देव थे और ये यादव वंश से रिलेटेड थे। ठीक है, यादव वंश से रिलेटेड थे। alauddinkhilji ने चित्तौड़ का नाम बदल कर क्या कर दिया था? तो याद रखना खिजराबाद कर दिया था। क्या कर दिया था? खिजराबाद कर दिया था चित्तौड़ का नाम बदल कर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसको मंगोलों की मौत के नाम से जाना जाता है? किसको मंगोलों की मौत के नाम से जाना जाता है? तो जफर खान या जाफर खान। ठीक है, ये alauddinkhilji का एक दोस्तों बहुत ही योग्य सेनापति था। ठीक है, और मंगोलों कहते हैं एक बार जब युद्ध हुआ था तो मंगोल एक ही रात में 300 कोस पीछे हट गए थे जाफर खान के डर से। ठीक है, तो आप समझ सकते हो कि ये कितना खतरनाक व्यक्ति था, इसलिए मंगोलों की मौत के नाम से भी जाना जाता है।
पद्मावत के रचयिता कौन है? मलिक मोहम्मद जायसी पद्मावत के रचयिता है। इसमें रानी पद्मावती की कहानी है, ठीक है, और अवधी भाषा में लिखी गई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस विजय के उपलक्ष्य में alauddinkhilji ने अलाई दरवाजे का निर्माण करवाया था। तो गुजरात विजय के उपलक्ष्य में अलाउद्दीन ने अलाई दरवाजे का निर्माण कराया था और ये कुतुब मीनार दिल्ली के सामने है। कहाँ पर? कुतुब मीनार जो दिल्ली में है उसके सामने ये अलाई दरवाज़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दीवान ए बकूब किसने बनाया था? तो जलालुद्दीन खिलजी ने बनाया था, ठीक है। दीवान ए बकूब किसने बनाया था? जलालुद्दीन खिलजी ने बनाया था दोस्तों। और ये जो दीवान ए बकूब था ये क्या करता था? तो ये व्यय जो होता था, खर्चा जो होता था, उसके कागजों की देखभाल करता था, ठीक है। दीवान ए बकूब जिसे जलालुद्दीन खिलजी ने बनवाया था। दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान कौन था जिसने दक्षिण भारत को पराजित करने का प्रयास किया? तो याद रखना alauddinkhilji था, ठीक है। alauddinkhilji था दोस्तों जिसने दक्षिण भारत को पराजित करने का प्रयास किया, ठीक है। और इसी के, इसी के टाइम पे दोस्तों इसने देवगिरी पर आक्रमण किया, ठीक है। वारंगल जो आंध्र प्रदेश पर है उसमें आक्रमण किया, द्वार समुद्र पर आक्रमण किया, मदुरै में पांडव पर आक्रमण किया, ठीक है। और दोस्तों जो वारंगल जो है उस आक्रमण के समय ही मलिक कफूर को कोहिनूर हीरा मिला था, जिसने मतलब किसने, मलिक कफूर ने कोहिनूर हीरा लाकर किसने दिया था, किसको दिया था? alauddinkhilji को दिया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, alauddinkhilji के समय आमिल किससे संबंधित थे? तो भू राजस्व एकत्रित करने के लिए जो सरकारी प्रतिनिधि थे दोस्तों उसे आमिल कहा जाता था। तारीख ए अलाई के रचयिता कौन है जिसमें alauddinkhilji के शासन का वर्णन मिलता है? तो अमीर खुसरो थे, ठीक है। अमीर खुसरो जो है दोस्तों तारीख ए अलाई के रचयिता हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मलिक कफूर किसका सेनापति था? तो alauddinkhilji का सेनापति था, ठीक है। और इसे हजार दिनारी भी कहा जाता है, ठीक है। तो दोस्तों ये थे आज के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो खिलजी वंश से संबंधित थे, ठीक है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.